सभी भक्तों को प्रेम भरी जय श्री राम। कलयुग में लोग बहुत दुखी हैं, बहुत परेशान हैं। वो इसीलिए परेशान हैं कि Ram Naam ki Shakti को लोग भूले हुए हैं। जो लोग Ram Naam ki Shakti को जान लेता है, उससे जुड़ जाता है, तो उसके समस्त कष्ट दूर हो जाते हैं। यहाँ तक कि मृत व्यक्ति में भी Ram Naam से प्राण आ जाते हैं। आज हम आपको एक सच्ची घटना बताएंगे कि किस तरह से एक व्यक्ति ने Ram Naam जप करके अपनी मरी हुई बच्ची को जिंदा कर लिया। आप ये हंड्रेड परसेंट विश्वास कीजिएगा, क्योंकि इसमें एक परसेंट भी झूठ नहीं है। ये उत्तर प्रदेश के ज़िले की एक सच्ची घटना है। एक गृहस्थ आदमी किसी सिद्ध संत से उन्होंने दीक्षा ली, जो उनके गुरु ने उनको बताया, यानी कि दीक्षा क्या ली, Ram Naam को जानने की उन्होंने दीक्षा ली। तो गुरुमुख रह करके उन्होंने Ram Naam को जान लिया, क्योंकि हम लोग जानते ही नहीं है। वो प्रतिदिन Ram Naam का जप करते थे, जैसा भी उन्होंने बताया। हम आपको और खोल के नहीं बताएंगे कि कैसे बताया था उनको। तो उनके सारे काम जो है अपने आप ही होते थे बिना करे। वो रेलवे में जॉब करते थे और क्या काम करते थे, जब ट्रेन आती है तो वो सिग्नल देते थे, लाइनें बदलते थे। तो एक दिन ट्रेन का समय हुआ नहीं था और बैठ गए और एक चद्दर से मुंह ढक लिया। चद्दर ढक लेते थे जब वो भजन करते थे, तो भजन में डूब गए और इस कदर डूब गए आनंद में, भजन में, कि उन्हें पता ही नहीं चला कि ट्रेन का समय हो गया। ट्रेन आ रही है, जा रही है अपने आप ही, क्योंकि ट्रेन तो आती जाती रहती है कि ट्रेन थोड़ी है। तो सिग्नल जो है अपने आप ही हो रहे हैं, लाइनें बदली जा रही हैं और ट्रेन जा रही है, आ रही है, कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं। तो कुछ देर बाद वहाँ पर जो ऑफिसर थे उनसे ऊपर के वो आए, उन्होंने देखा कि ये तो चद्दर ओढ़े बैठा है और सिग्नल अपने आप बदल रहे हैं, ये इतना बड़ा चमत्कार ये कैसे हो रहा है। तो उन्होंने उसको हाथ लगाया, हिलाया, तो उनका ध्यान टूटा। टूटा तो पूछने लगे कि ये चमत्कार कैसे हो रहा कि आप सो रहे, मतलब बैठे हो ध्यान में, चद्दर ओढ़े और सिग्नल अपने आप चेंज हो रहे हैं, लाइनें बदली जा रही, ट्रेन आ रही है जा रही, कोई दिक्कत ही नहीं हो रही है। तो उन्होंने कहा मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, मुझे नहीं पता।
परमात्मा करने वाले हैं, मैं तो बस भजन कर रहा था, आनंद में डूब गया था, समाधि में उतर गया था, तो ये सब वही कर रहे हैं। तो इतनी हैरानी हुई सबको ये देख कर कि, कि इतना बड़ा चमत्कार। इसीलिए हम कहते हैं कि जा पर कृपा राम की होई, ता पर कृपा करे हर कोई। भाई अपने आप राम आपका काम करते हैं, वो कैसे करे, कब करे, वो उनका काम है। तो देखो राम ने स्वयं जो है चमत्कार कर दिया, सारे सिग्नल दे दिए, लाइनें बदल गई अपने आप। तो ऐसे चमत्कार होता है। ऐसे ही एक दिन वो अपनी ड्यूटी पर ही आए हुए थे, उनकी बारह साल की बेटी थी, अचानक से बेहोश होकर के गिर पड़ी। बेहोश होकर के गिर पड़ी तो उनकी पत्नी अकेली थी घर पे, तो चिल्ला चिल्ला कर आवाज़ें लगाई सबको कि आज मेरी बेटी बेहोश हो गई, मदद कीजिए, मदद कीजिए, मदद कीजिए। सब इकट्ठा हुए तो देखा इकट्ठा हो करके कोई जो है उसको हिलाने डुलाने लगे, कोई जो है उसकी नब्ज पकड़ कर देखने लगे, तो उसमें जो है किसी भी प्रकार का कोई हलचल नहीं हुई। तो इतना देखा तो कोई पास में डॉक्टर थे, उनको बुलाया गया। डॉक्टर ने नब्ज देखी तो बोले इन्होंने तो प्राण छोड़ दिए हैं, यानी कि अब ये जिंदा नहीं है। तो रोआ राट मच गई, सब रोने लगे, उनकी पत्नी भी रोने लगी। तो कुछ देर बाद उनके पति आ गए, यानी कि लड़की के पिता आ गए। तो वो आए तो देखा कि सब रो रहे हैं और लड़की जो है पड़ी है बेहोश। तो कहने लगे सब कि ये लड़की जो है मर गई है। तो भाई उन्होंने कहा कि रोइए मत, आप सब चुप हो जाइए, सबसे पहले तो चुप होइए। तो उन्होंने क्या किया, एक जगह बैठ गए और चद्दर ओढ़ ली। चद्दर ओढ़ करके बैठ गए और भाई जुड़ गए Ram Naam से, ध्यान में उतर गए, समाधि में पहुंच गए। और लगभग आधे घंटे के बाद, आधा घंटा उन्होंने Ram Naam का भजन किया। आधे घंटे के बाद लड़की ने हाथ हिलाए। हाथ हिलाए तो सब जो है हैरान रह गए, पैर हिलाने लगी, हाथ हिलाने लगी और उसमें प्राण शक्ति वापिस आ गई। सब देखकर जो है हैरान रह गए कि मरी हुई लड़की जिंदा हो गई, प्राण शक्ति लौट आई उसकी। तो ये सब कैसे हुआ? उसके पिता ने Ram Naam का जप किया, जो उनमें शक्ति थी उसका प्रयोग किया, उनसे जुड़ करके प्रार्थना की कि प्रभु मेरी बच्ची को जीवन दान दे दीजिए। क्योंकि वो Ram Naam को जाने हुए थे। जानने के बाद एक बार भी कोई उससे जुड़ जाता है तो तुरंत चमत्कार हो जाता है, देरी नहीं लगती। इतनी शक्ति है इस Ram Naam में। तो वो लड़की अब तक बिल्कुल स्वस्थ है, ये हो गई होगी बीस पच्चीस साल पुरानी बात। तो इतनी अथाह शक्ति है Ram Naam में कि छोटी मोटी बीमारियां तो कुछ भी नहीं है, जब आप महारोग और मरे हुए व्यक्ति को भी जिंदा कर सकते हो। लेकिन विश्वास करोगे, निरंतर जपोगे, गुरु की शरण रहोगे तो आप उस Ram Naam को जान जाओगे जिसके, जिससे बढ़कर कुछ भी नहीं है। जिसके लिए कहा गया है कि जिसे एक बार बोलते ही गूंगा बोलने लग जाता है, लंगड़ा पहाड़ चढ़ जाता है, बांझ पुत्र खिलाने लग जाती है, मरा हुआ व्यक्ति जिंदा हो जाता है और इच्छा बोलते ही इच्छा पूरी हो जाती है। तो आप भी निरंतर Ram Naam का जप करें और गुरु की शरण जाएं। गुरु आपको उस Ram Naam को जनाएंगे जो Ram Naam आपके भीतर है, जिसके जाने बिना मुक्ति संभव नहीं है, जिसके जाने बिना इच्छाएं पूरी नहीं हो सकती, सुख शांति नहीं मिल सकता। तो अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं और बहुत ही शीघ्र आपसे किसी नए वीडियो में मिलेंगे। और यदि आप दीक्षा लेना चाहते हो, निःशुल्क दीक्षा दी जाती है, तो नौ नौ पाँच आठ पाँच एक पाँच जीरो पाँच चार पर व्हाट्सएप मैसेज कीजिएगा। जय जय श्री राम।